स्टेमाइंड तो यहोप आप सब लोग ठीक होंगे से एंसे हों अपने गर करने वा रहे हैं डिमांड एंड सॉपलाई जौन čय होतो Almost है क्लांकि यह होता कि आइस मकले हो भी हो और हमक्ति heeft में इस चीज को सप्लाय का कॉंसेट के लियर नहीं तो आप कभी भी अजन यह नहीं समझ पाउंगे और उपर से जो हुआ केंडल की जो साइकोलाइब के नहीं समझ पाऊंगे कभी भी अगर आपका इस व मार्केट में उतार चाड़ा थे वो डिमांड and सप्लाय की वगज़ नहीं जो मार्केट जो उपर जाती है हमेशा जिग-जग वे में ही चलती है तो क्यूं आप क्यूं चलती है विकाद आप डिमांड सप्लाइ सप्लाइज जादा होती है तो मार्केट गिरने लग जाती है सप्लाइज कम हो जाती है डिमांड बढ़ जाती है तो मार्केट उपर जाती है मैं आपो जो है वो ऐची तरीके से जो आज किलिा करवाता हूँ अच्छा लेता हूँ अच्छे तरह के आपको में समझा लेता हूँ तो अप से प wastewater है अप पहले मैं आपको जो है वो एक बात बता हूं आप डैली लाइफ की अग्जेंपल को देखकर डेली रुटीन में जो चीज़ें होती है उनको देखकर भी आप डिमाइनट अपलाएगो अच्छे तरह करे समझ सकते हूं जैसे कि मैं आपको बताओं जैसे मैंने आपको एक्जेंपल का ठीक है मार्किट की एपल का मैंने जो है वापको है अब किसी भी चीज़ की डिमांड तब ही बढ़ती है जब सिच्वेशन इस चीज़ के जो है वो मुताबिक चले ठीक है जिसे मान ने कि जब करुना पनेमिक हाया था तब जो य हो मास्क जो थे मासकें अनकी डिमांड बहुत जादा बढ़ गई थी हर कोई बंदा जो है do अब डिमांड का आसान जबान में मतलब ये है कि किसी भी चीज़ का ज्यादा यूजेज ठीक है किसी भी चीज का ज्यादा यूजेज अब सप्लाइ क्या है सप्लाइ में आपको अब समझाता हूं सप्लाइ ऐसे है कि किसी भी चीज को किसी भी चीज की जो कौईंटिटी होती है उसे हम सप्लाइ बोलते हैं कि किसी भी चीज की कौईंटिटी म अभी इस चीज की डिमांड है, यह जब हम मार्केट में लाएंगे तो यह बिना किसी वज़ा की इसे ही बिक जाएगी, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने भर भर के जो हूँ मास्क बनाना है, इस चीज को हम सप्लाई केते हैं, बड़ी सप्लाई के साथ आओ, जब चीज ज्यादा क्वाइट टीम किसी चीज़ को बनाते हैं तो उसकी चीज़ की जो प्राइज है वो कम होती जाती है ठीक है अगर आप उस चीज़ को थोड़े थोड़ा बनाओगे तो उस चीज़ की जो है वो प्राइज बढ़ जाती है ठीक है ना तो इस वज़े से जो है वो डिम प्राइस का फंडा इस तरीके से चलता है कि जब भी डिमांड बढ़ेगी प्राइस भी बढ़ेगी ठीके डिमांड जो है वो बढ़ेगी तो प्राइज बढ़ेगी यह बात आप जो है वो समझ ले डिमांड बढ़ी प्राइज बढ़ी सप्लाइब बढ़ेगी तो क्या होगा तो प्राइज गिरेगी ठीके सप्लाइब बढ़ी तो जो है वो प्राइज गिरेगी ठीके मैं किसे जो है वो काम करती जो है फंडा चलता है अब असान जबार में आता है डिमांड बड़ी प्राइस भी बड़ी सप्लाइब बड़ी प्राइस कम हो जाएगी डिमांड कम होती गई कम होती जाएगी डिमांड जब कम होती है तो क्या होता है कि सप्लाइब बढ़ती है ठीक ह जब सप्लाइ जदा एक संज़ों में आरहा हुगा आपको मैं कोछ इसी तरीके से मर्किट का फनना चलता है अब मर्किट में आपको डिमांड इड सप्लाइ का क्या क्या toolkit में आपको बताू हूँ कि अब इसमें क्या होता है अब होता यह है कि मान लें कि यह जो चार्ट पिटन हमने बनाया है यह जो है वो वन हवर या टू हवर या किसी भी टाइम फ्रेम का है इसे जो है वह आप उसको जो है वो इमेजन कर लें अब जिसे मैंने यह चार्ट बनाए अब क्या हो रहा है कि से मार्किट नीचे गिरी अब यहां से मार्किट नीचे क्यों गिरी क्यों क्यों कि यहां पर मार्किट की जब एक हाए पे चल रही थी हाए पे तो वो नीचे इस वज़ जैसे गिरी क्योंकि यहां से मार्किट में कुछ जो है वो सेलर्स आ गए अब एक बात आप याद रखे डिमांड तब बढ़ती है जब बायर्स ज्यादा हो जाएं ठीके डिमांड तब बढ़ती है जब बायर्स जो है वो ज्यादा हो जाएं सप्लाय तब बढ़ती है जब सेलर्स ज्यादा हो जाएं ठीके इस बात को आप जो है वो क्लियर कर लें ठीके अब सेलर्स जब ज्यादा होंगे supply means ज्यादा है समझे बायर ज्यादा है means demand ज्यादा है इस बाद को भी इस बाद को भी जो समझ लें ये ये जो concept डिमाइन supply का ये सिर्फ आपको trading में काम नहीं आएगा बलके आप कोई भी business करेंगे कोई भी धंदा आप करना चाहते हैं तो उस धंदे के business के basics हैं अगर ये आपके clear नहीं होगे तो आप business करोगे तो वो सारी जिन्दगी चोटा ही रहेगा ठीक है सारी जिन्दगी हमारे यहां जो भी business वगरा होते हैं तो वो इसी वज़े से सारी जिन्दगी एक ही price पे वो एक ही चोटा सा profit बनाते रहते हैं क्योंकि उनको जो है वो real business के जो है वो concept के लिए नहीं होते है ठीक है अब जब किसी भी चीज़ की डिमांड आप पड़ती है जब बाइर जादा होंगे तो उस चीज़ वो चीज़ जो है वो quantity में कम हो जाएगी ठीक है जिसे मैं आपको बता सिर्फ उसके पास से ठीक है माल लें कि पांच जो है वो बंदे खरीदने वाले और एक जो है वो बेचने वाला है ठीक है एक बंदा बेचने वाला है पांच बंदे खरीदने वाले है तो जो एक बेचने वाला है क्योंकि वो एक है तो वो उन पांच पांच को जो है वो जो वह बेसने वाले पांच हों तो क्या हूगा जो बेसने वाले पांच होंगे वो उस एक बंदे को बो बोलेंगे कि गованически एक मना ऐ ख़लेगेnhें क मैंनें बोलेगे 2 मगाए हमारसे में फिरदा ख़र खो 9 वद बोलेंगे कि यह हमसे खरीदे यहां जो है वो हर कोई भलेगा हमसे खरीदे तो वो कम प्राइज में भी उसे दे देंगे इसी वह जैसे जो है वो इसा कुछ चलता है अब जब जहां पर मार्किट में सेलर्स आए ठीक है यहां पर मार्किट में सेलर्स आए अब जब सेलर्स मार्किट में आए sellers बैठे होते हैं, ठीक है, 말고 opर flowerawns बैठे होते हैं और market की नीचे की side जो है, वो buyers, बैठे होते हैं, ठीक है, तो market नीचे किरना शुरू होती है, और जब भी market नीचे आ जाती है, तो buyers बायर करना शुरू करते हैं, तो साहरी मार्केट का जो है फंडा कुछ इसी तरीके से चलता है अब जब मार्केट में जो है वो अपने जो है वो सेलर्स ज्यादा होते हैं मार्केट में सेलर्स ज्यादा होते हैं तो वो मार्केट गिरना शुरू कर देती है ठीक है मार्केट गिरना शुरू कर देती है क्यो क्योंकि जो ह keyword होते इंद धीं कि तस वचेधा उटें कि बाइझ वह सुट का ते वह समझगा घरू लगताय गुर्ट चे अब मैंने इस तरीके से यह बनाई है मैंने जो हो एक चार्ट बनाया हुआ है यह चार्ट तो अब मैं इसको आप अच्छे तरीक से देखें और समझने कोशिशिश करें जब मार्किट फिर से उठकर यहां तक आ गई अब यहां पर क्या होगा सेलर्स अब सेलर्स भी जो बायर्स होते हैं वही सेलर्स बनते हैं जो सेलर्स होते हैं मार्केट उपर उठना शूरू होगी उठना क्यू शुरू होगी जब जितने लोग यहाँ पर ज्यादा खरीदारी करेंगे तो वहां का जो बेशने वाला होगा वो बलेगा कि इतने सारे लोग जो ऑख और रहे तो अब राइस को बढ़ाते हैं प्रास को बढ़ते प्राइस को बढ़ाते हैं बढ़ना शुरू हो जाती है जै अब यहां परków इस यहां पर उप्छान पर रूपीश जो है जोसे बढ़ गई ऊपर हैmi वह नई चो速 हो गई мен mixya उनका पैसा डबल हो गया और उसवाबेंगे तो मार्किट Remember Confucius अपने लोगों को टाइगी तेकिह मार्किट का यही पंडा चलता है नीojकी जब भी उपर जाएगे तोael इसकриз Abi जहां से मार्किट उठती है वहीं प्राकर गिर ती है यह मार्किट का Configants है और ये बात तो आप के लिए करी लीजिएगा कि उपर मारे किट के सेलर्स होते हैं और नीचे जो है वो बायर्स बैठे रहते हैं जब सेलर्स जो होते हैं उनके पास अमाउंट जो है वो ज्यादा होती और जो बायर्स होते हैं उनके पास अमाउंट कम होती ये भी बात में रखिएगा अब चलते हैं जो है वो ट्रेडिंग वीव पे और में जो है वो आपको जो है वो दिखाता हूं ठीक है यह हम जो है वो ट्रेडिंग वीव पे आगए ठीक है आए अप सो आपने ट्रेडिंग वीव का अकाउंट बना रखा होगा अब ट्रेडिंग वीव पे अब देखिए अब यहां पर हो क्या रहा है ठीक है यह मैंने जो है वो जीडी सी का जो है वा चार्ट आपन करा हुए पाकिस्तान प्येसेक्स में रिजिस्टर्ड है और बेस्ट कंपणी है सबसे ठीक है यह देखे इदर आपको प्राइस शो हो रही होगी सिस्ट्रोक की ठीक है कितनी जो है वो नईनटी सेवं जो है वो प्राइज ठीक है अब यहां पर हो क्या रहा है आप यहां पर हो यह रहा है जो इदर मारकीट है ठीक है मैं आपको दिखाताँ के सेलर सोर बाय जो हो किस तरीक से होता है प concerned तो मैं से कि दर से कि guess क्या मैं आप अब आपको दिखाता हूं यहां फैर हम इदर से पीछे ज्योरे कोई ऐची सी जगह देखें कि हाँ यहां पर मार्किट जो है है लिए तो हम कि दर है समझते हम देखे अभ यहां पर हो क्या रहा था अब आप दैखे अब इदर से मार्किट जो है फिलक्टिशन करती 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 आ रही दी अब यहां पर क्या हुआ यहां पर पहले देखें यहां पर एक जो है वो मैं आपको दिखाता हूँ यह दर एक जो है वो अपना अधर जो है वो एक support है यह resistance के है अभी में आपको समझा हूँगा पेले में यह concept आपको करे यह लो है and यह जो है हाय पॉंट ठीक है अब यहाँ पर हो क्या रहा है ठीक है अब यहां पर आप इस चीज़ को समझे अब यहां पर हो रहे हैं कि मैंने आपको बता है कि ऊपर जो है वो कौन होते हैं उपर जो है वो सेलर्स हमारे जो है वो बैठे रहते हैं ठीके सेलर्स और नीचे को बैठे रहते हैं बायर्स बैठे रहते हैं ठीके अब बायर्स क्या करते हैं बाय करते हैं अब जब भी यहां पर बाइंग हो रही है नीचे से तो मार्किट जो है वो यहां पर कितने चल रहा है थाटी एट रुपीस जो है वो शेयर की प्राइज इदर जिन्हों नहीं बाय करा होगा वो यहां पर जब आए होगे तो यहां पर कितना हो गया जो है वो एटी एट रुपीस की जो है वो इदर शेयर सो गया इदर आपको जो है वो प्राइज जो ह हो रही होगी ठीक है एटी एट रूपी जब शेयर हो गया तो जो है वो सब सेल करना शुरू कर अब जब सेल करना शुरू किया तो सेल जब लोग करेंगे तो क्या होगा शेयर बहुत ज्यादा क्वाइंटी में हो जाए ज्यादा क्वाइंटी में हो सेल करने वालें वह कम अगय की उन्हों ने सब जो जन्हों ने वाइट किया ओगा मंधर किया होगा अब जो यहां पर सेल करने वाले जो दो जो बहाइक ठरी इस अब आपका अब रहा ज टेलर्स होते हैं नीचे यह वो बायर्स होते हैं दो मार्किट में यह फ्लक्टेशन्स आती है मेंदे अब डीमांड बाइंट सप्लाई के वजए से ओर हुए है जूरहीए ब पर पहली है जब देखें केंडल भरन रही दो इनल बन और यहां तक बनी ओघो पर क्या खक्तों Pamic और नोंगे और यहां पर प्यांगे जब हो गया किनुप सी टोटी नियुक्ति कन जूसे बाने आंपई लिए और हेंगे यहाँ पर जिन्होंने बाई करा उनकी जो है वो 97 रुपीज मेंच एक रुपे में उन्होंने खरीदा अब उनके जो है वो 89 रुपीज में इस दो रुपे होगे पैसा उनका डबल हो गया तो उन्होंने इदर जो है वो सेल करना शुरू किया इदर या फिर इदर या फिर है फिर इधर hours में का उन्होंने इदर एस एल करना सुरू कर दिया होगा अब सेल जब जब तो आपको ये concept clear हो चुका होगा अगर फिर भी नहीं हुआ तो आप मुस्से पूछें मैं आपको जो है वो अच्छे तरीके से clear करा दूँगा ठीक है comment box में या फिर आप जो है मुस्से वार्ट्साप पर भी पुछ सकते हैं या दर्वाइस इंस्ट्राग्राम पर भी मैं सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर के जिए और दूसरों के भी जो है वह सिखने का मुख्या दीजिए और आपको के लिए हो चुका होगा मैंने आपको जो है वह आसानी से समझाए अगर आपको ट्रेडिंग व्यू को डाउनलोड करें उसमें अपना आकाउंट बने हैं जो है प्रेक्टिस करें थोड़ा केंडिल्स और को देखें और इन कॉंसेप्स को समझने की कोशिश करें क्योंकि यह बेसिक्स हैं अगर आपने इन बेसिक्स को चेतर के समझ लिया देन आपको ट्रेडिंग में प्रोफेट करने से कोई भी नहीं रोकेगा थैंक्यू बबाए टाटा